हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। और आज हम सॉल्व करेंगे उत्तराखंड का जो कल आ, कनिष्ठ सहायक का पेपर आया था उसका इम्पोर्टेंट जो फर्स्ट शिफ्ट थी उसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को आज हम देखेंगे। और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन ये बनकर आए थे यार। मुझे तो लगता है कि इस जो फर्स्ट शिफ्ट जिन्होंने भी दिया था उन्होंने अगर अड़सठ प्लस अगर किया है तो वो सारे के सारे सिलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। बाकी रही परीक्षा में सम्मिलित होने वाले परीक्षार्थियों की बात, तो परीक्षार्थी देखिए बहुत कम थे, चालीस से पचास परसेंट आयोग कह रहा है कि परीक्षार्थी नहीं थे। तो देखिए इतने सारे लोगों ने इसका फॉर्म भरा था, ढाई लाख, और फिर भी इतने कम जो हैं परीक्षार्थी परीक्षा देने गए हैं। और ऐसे ही हमें शायद वीडियो वीडियो पटवारी इन सभी परीक्षाओं में भी देखने को मिलेगा। तो क्वेश्चंस की तरफ रुख करते हैं। और कई सारे मैंने वीडियोस देख ली हैं पहले ही, लोगों ने काफ़ी अपने राय दी है कि पैंसठ प्लस जो भी किया है वो सारे निकल जाएंगे फर्स्ट शिफ्ट के लिए। लेकिन मुझे लगता है अड़सठ या सेवेंटी प्लस जिन्होंने भी किया है वो इस परीक्षा में निकलेंगे। और जिन्होंने भी हमारी वीडियोस देखी हैं तो उसमें से भी कई क्वेश्चंस जो हैं यहाँ बनकर आए हुए हैं और कोई कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो रिपीटेड भी हैं। तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से और हिंदी की शुरुआत करते हैं। तो आठ बार न्योतहार लोकोक्ति का अर्थ क्या है? तो इसका सीधे सीधे अर्थ देखिए आप, कठिनाई का अनुभव करना तो नहीं होगा। आठ बार न्यो त्यौहार मना रहा है तो खुशी होगा, मतलब बहुत ही ज़्यादा खुश होगा, तो मौज मस्ती का ही जीवन, इस पर सीधे सीधे आपने टिक कर देना था, ठीक है। ये इसका बी इसका सही आंसर होगा। सेकंड पर चलते हैं, निम्न शब्दों में विशेषण क्या है? देखिए यहाँ भी मर्यादा, रोग और लालच, ये जो है आपके विशेषण शब्द नहीं है, ठीक है। लालच लालची हो जाएगा, वो बहुत लालची है, ठीक है। लालच जो है, लालच करना ये विशेषण नहीं है। मर्यादा, ठीक है, और रोग, इसमें मौनी जो शब्द है ये आपका विशेषण होगा, मौन का मौनी, ठीक है। आगे चलते हैं, निम्न में से कौन सा शब्द देशज है? देशज आपका सीधे सीधे लोटा है, ये बताने की जरूरत नहीं थी, कईयों ने इसका सही आंसर। पूर्वी हिंदी की बोलियां क्या हैं? अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, ये भी कई बार बताया गया है, तो ये इसका आंसर ये होगा। आगे चलते हैं, निम्न में विसर्ग संधि क्या है? विसर्ग संधि सीधे सीधे आपका क्या हो जाएगा, जिनमें विसर्ग लगा होगा, मनोज धन ताप मनस्ताप। आगे चलते हैं, निम्न में उच्छिप्त व्यंजन क्या है? उच्छिप्त व्यंजन क्या होता है आपका? अड़ और ढ, ठीक है, तो बी इसका सही आंसर होगा। इनको तो देखने की जरूरत नहीं है। मुझे लगता है हिंदी के अगर आप अठारह से बीस क्वेश्चंस पूरे के पूरे सही कर सकते हैं, बहुत ही ईजी आ रही थी हिंदी। मैं खाना खाकर सो गया, इस वाक्य में खाकर क्या है? देखिए खाकर, मैं खाना खाकर सोया, ठीक है, मतलब मैंने खाना खा लिया था, तो सीधे सीधे आपने पूर्वकालिक क्रिया पर यहाँ आपने ऑप्शन बी है वो सही हो जाएगा। आगे चलते हैं आठवें क्वेश्चन की ओर। अनायास शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है?
अब ये भी काफ़ी ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है और इसका सबको पता है कि सी आंसर यानी अन्न जो है वो इसका आ, सही आंसर हो जाएगा। तो अनायास का सी जो है वो सही आंसर है। नौवीं पर जाते हैं, मैं जानती हूँ कि राम बहुत सुंदर लड़का है, यह किस प्रकार का वाक्य है? देखिए मैं जानती हूँ, मैं जानती हूँ राम बहुत सुंदर लड़का है, ठीक है, तो ये आपका जो है आपका सर्वनाम उपवाक्य हो जाएगा, ठीक है, बी इसका सही, ए इसका सही आंसर हो जाएगा। दसवें पर चलते हैं, महादेवी वर्मा कृत नीरजा क्या है? नीरजा एक काव्य संग्रह है, नीरजा हो गए, और उन्नीस सौ इकतीस से पैंतीस छत्तीस तक इन्होंने बहुत सारी काव्य संग्रह की थी जिसमें नीरजा भी सम्मिलित थी, ठीक है, और ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है इन्हें उस वक्त दिला था इन्हीं रचनाओं के कारण। आगे चलते हैं, निम्न में मिश्र वाक्य क्या है? ये हमने महादेवी वर्मा के बारे में जिक्र कर चुके थे अपने फर्स्ट जो टेन सीरीज जो सुबह की चलाते हैं हम उसके अंदर। तो देखिए मैंने आपको कहा था कि कई सारे क्वेश्चंस जो हैं उससे बनकर आएंगे और ऐसा हुआ भी, क्योंकि इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस थे उन पर हमने जिक्र किया है। निम्न में मिश्र वाक्य क्या है? तो मिश्र वाक्य सीधे सीधे आप देखिए कौन होगा जिसमें जो का प्रयोग हो जाएगा, तो डी जो आंसर आएगा ये इसका मिश्र वाक्य होगा। मैंने एक घड़ी खरीदी जो बैटरी से चलती है, ठीक है, मिश्र वाक्य। और अगर पूछता संयुक्त वाक्य क्या है तो आपने और अथवा ये सारी चीज़ें यहाँ देखनी थी। आगे चलते हैं, सरकारी अधिकारियों के मध्य ध्यानाकर्षण व स्पष्टीकरण हेतु सरकारी काम से व्यक्तिगत शैली में लिखे जाने वाले पत्र को क्या कहते हैं? तो देखिए व्यक्तिगत शैली में मैं किसी अधिकारी को पत्र लिख रहा हूँ, ठीक है, ध्यानाकर्षण के लिए, तो क्या होगा, ये शासकीय तो नहीं होगा, मैं उसका नाम लिख रहा हूँ ना, अधिकारी को लिख रहा हूँ, तो ये अर्ध सरकारी शासकीय पत्र हो जाएगा। आगे चलते हैं तेरहवें क्वेश्चन पर, शुद्ध वाक्य क्या है? देखिए उसने पुरस्कार का तिरस्कार कर दिया, उसने पुरस्कार का अवमान कर दिया, अवमान तो नहीं होगा। उसने पुरस्कार का अनादर कर दिया, अनादर तो नहीं करेगा, ठीक है, यहाँ सम्मान की बात नहीं हो रही। और यहाँ उसने पुरस्कार का अपमान कर दिया, तो ये दोनों सम्मान ये तीनों हैं ये रॉन्ग हो जाएंगे, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा कि तिरस्कार क्या है। इसने पुरुष जो कुछ चीज़ों को हम त्यजित कर देते हैं यानी उसे वापस दे देते तो तिरस्कार हो जाता है, पुरस्कार तो सम्मान ही हुआ ना। क्रीड़ा शब्द का तद्भव रूप क्या है? तो क्रीड़ा का तद्भव रूप में काफ़ी लोगों ने देखा था, मैंने क्रीड़ा को कहा था, लेकिन क्रीड़ा इसका सही आंसर नहीं है क्योंकि क्रीड़ा पहले ही संस्कृत रूप है इसका, और इसका जो तद्भव रूप हो जाएगा वो हो जाएगा खेलना, तो खेलना इसका सही है। हिंदी में जाके देखते हैं आप, वापस संस्कृत में नहीं जाएंगे, क्रीड़ा क्रीडन क्रीडन, ठीक है, तो संस्कृत इसका सॉरी खेलना इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं चौदह से पंद्रहवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पंद्रह क्वेश्चन था पर्णकुटी का विलोम शब्द क्या है? पर्णकुटी का विलोम क्या होगा? देखिए पर्णकुटी, पर्ण पर्ण मतलब होता है पत्ते, कुटी मतलब होता है कुटिया, यानी आपकी झोपड़ी से इसका मतलब है। तो इसका जो इसका जो सही विलोम होगा प्रासाद यानी महल हो जाएगा इसका सही विलोम, ठीक है, डी इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्न में हिंदी की महाप्राण प्राण वाक्य क्या है? देखिए ये भी हमने मैंने बताया हुआ है, नहीं सॉरी हिंदी तो हमने अभी अपनी सीरीज के अंदर चलाई नहीं है, लेकिन इसमें आप देखिए इसे इजीली आप कर सकते थे। क ख तो नहीं होगा, नहीं सॉरी ख और घ दोनों में वक्त लग रहा है ना। महाप्राण मतलब जिन वर्णों में हमें वक्त ज़्यादा लगता है कहने में। ट ठ इसमें नहीं लग रहा है, च झ इसमें नहीं लग रहा है, क घ क में तो नहीं लगता है, तो ख और घ क्योंकि इसमें जब हमारी जो वायु है वो भी बाहर आ रही है और इसमें वक्त भी ज़्यादा लग रहा है, तो इसमें ख और घ है वो सही ऑप्शन हो जाएगा। सोलहवें का ए सही आंसर है। मीराबाई किस भाषा की मूलतः है? तो देखिए मीराबाई एक राजस्थानी थी, राजकुमारी थी, ठीक है, और आ, की भाषा मूलतः है, तो इन्होंने की रचना की बात हो रही है या इनकी भाषा की बात हो रही है? तो अगर रचना की बात हो रही है तो इन्होंने ब्रज भाषा में रचना की। मीरा के प्रभु गिरिधर नागर दूसरो न कोई, ठीक है, ब्रज भाषा में की है। और राजस्थानी तो इसका आंसर नहीं होगा। अगर कहते हैं कि मूलतः भाषा जो उनकी मूल थी तो वो राजस्थानी हो सकता है, राजस्थानी में भी इनका किया था। तो सत्रहवें क्वेश्चन पर मुझे डाउट है, मुझे लगता है कि इससे सभी को इसमें वो जो है नंबर मिल जाएंगे सेवनटीन में। आगे चलते हैं एटीनवें क्वेश्चन की ओर कर चलते हैं। राका शब्द का प्रयोग कहते हैं तो जो राकेश हो जाता है, आपने सुना होगा राकेश, राकेश तो आपके क्या हो गया, चंद्रमा हुआ। तो राका जो हो गया तो राख जो है रात का पर्याय है, तो रात क्या है, रजनी से इसका संबंध हो जाएगा। तो राका जो शब्द का पर्यायवाची हो जाएगा रजनी है, सूर्य नहीं होगा, पानी भी नहीं होगा। चंद्रमा और रजनी में आपने लोगों ने आंसर किए होंगे, तो चंद्रमा तो नहीं होगा क्योंकि राकेश होगा, ठीक है। राका मतलब होता है रात, तो रात क्या होगी, रजनी का पर्यायवाची हो जाएगा। उन्नीसवें पे चलते हैं। वर्णातीत शब्द का अर्थ क्या है? वर्णातीत, वर्णातीत मतलब जो वर्णन से परे है तो उसे कहते हैं वर्णातीत। तो नाइनटीन का डी जो है सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, जिसके पास कुछ भी ना हो उसे क्या कहते हैं? तो जिसके पास कुछ भी नहीं है मतलब जो मांग रहा है वो क्या है, अकिंचन है, ठीक है। निर्धन नहीं होगा, निर्धन तो हम सभी हैं, गरीब भी हम सभी स्टूडेंट होते हैं, लेकिन अकिंचन वो होता है जो हाथ फैलाता है। आगे चलते हैं इक्कीसवें पर, निम्न में से पर्यावरण की सुरक्षा का उल्लेख भारतीय संविधान के किस भाग में है? तो देखिए पर्यावरण की सुरक्षा का उल्लेख केंद्र और राज्य दोनों मिलकर करते हैं। तो वो चीज़ें जो केंद्र और राज्य जिन पर दोनों ही पॉलिसी बनाते हैं तो वो आ जाएगा आपके समवर्ती सूची में। तो इसका इक्कीस का ए जो आंसर है वो सही होना चाहिए। इसमें लॉजिकली अब सोचो किसी को नहीं भी आता है तो हाल ही में आपने देखा होगा कि ग्रीन बोनस जो राज्य सरकारें देने की बात कर रही हैं, ठीक है। और हमने ये भी कहा था, शायद बताया नहीं होगा, कि पहला राज्य है जो जिसने ग्रीन बोनस शुरू देना शुरू भी कर दिया है वो है बिहार राज्य है, ठीक है। और ये तो राज्य की बात है, राज्य ने पर्यावरण पर कुछ कदम उठाए। अब केंद्र क्या करता है, तो केंद्र ने क्या किया था, मिनिस्ट्रियल जो रोड मिनिस्ट्री है आपकी, ठीक है, <clears throat> तो उसने क्या करा कि आ, कार्बन फ्यूजन पर यानी गाड़ियों पर उसने बहुत सारे जो हैं टैक्स लगाए, उन्हें बंद कराया, ठीक है। और नई जो गाड़ियां हैं बैटरी युक्त जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल है उन्हें लाने की बात हो रही है। ये क्यों हो रहा है? ताकि पर्यावरण सुरक्षित रहे। तो दोनों ही मिलकर पॉलिसी हो रही है ना, तो समवर्ती सूची के अंतर्गत ये आ जाएगा। बाईसवें पर देखिए कि फलक से बने औजार संबंधित हैं। तो फलक से जो बने औजार हैं वो आपके आते हैं मध्य पुरा पूरा पाषाण काल से, फलक से बने औजार, ठीक है। चंद वंश के शासनकाल में सिरतान किस प्रकार का कर था? और सिरतान को मैंने शायद बताया भी था, सिरतान एक नगद प्रक्रिया थी, तो इसमें नगद दिया जाता था। सिरतान जो लगता था आपके आ, आ, सिरतान जो आपके व्यापारियों पर इन उन पर कर वसूला जाता था। महात्मा गांधी ने ब्रिटिश नमक कानून की अवहेलना कब की थी? तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, नाइनटीन का थर्टी यानी उन्नीस सौ तीस में जब डांडी यात्रा चली थी, ठीक है। और मुझे लगता है ये चौबीसवां क्वेश्चन तो सभी ने कर दिया होगा। पच्चीसवें चलते हैं, किस चंद शासन किस वंश ने शासनकाल में अवंती राज्य मगध साम्राज्य का हिस्सा बन गया था? तो मगध साम्राज्य का हिस्सा अवंती, देखिए अवंती दो थी शिशुनाग की थी, शिशुनाग। अगर आपने <clears throat> जो है अशोक के बहुत सारे कार्यक्रम देखे होंगे, टीवी पर भी आते रहते हैं, तो इसमें आपको ये आंसर तो आ जाना चाहिए। अगर आप टीवी बहुत देखते हैं तो कई सारे आंसर भी आपके बनकर आ जाएंगे। आगे चलते हैं छब्बीसवें पर, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास bank I B R D किस किस एक अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक जो है वो भारतीय जो भारतीय सॉरी नहीं विश्व बैंक जो है वो करता है। और ये किन किसे देता है? विकास बैंक डेवलपमेंट जो नेशंस हैं उनको ही मुद्रा देता है। और इसकी जो एक और बॉडी है वो है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी I am F, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा किस नाम से भी जाना जाता है, तो विश्व बैंक के नाम से जाना जाता है। आगे चलते हैं, निम्न में से कौन सा कथन earth observation satellite Cartosat three के संदर्भ में गलत है? तो ये थोड़ा सा मॉडरेट क्वेश्चन है जो काफ़ी लोगों ने नहीं पढ़ा होगा, तो अगर आप छोड़ भी देते हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं था।
लेकिन इसका जो सही आंसर है वो है आपका कार्टोसेटा जो श्रृंखला का ये दूसरा उपग्रह नहीं है, ये थ्री है तो तीसरा उपग्रह है। यहीं पर आपने देखना था लॉजिक, देखिए आंसर बनकर वहीं आया था आपके। अट्ठाईस में चलते हैं कि उत्तराखंड के प्रमुख शब्द ढाकर संबंधित है, तो ढाकर को मैंने पहले से देखा, तो ढाकर आपका पर्यटन यात्रा से है, जो रखने वाले सामान है उन्हें भी ढाकर कहते हैं। <clears throat> ठीक है, आगे चलते हैं उनतीसवें क्वेश्चन पर। तो जब न्यायालय को लगता है कि आ, कोई व्यक्ति ऐसे पद पर नियुक्त हो गया जिस पर उसका कोई कानूनी हक नहीं है, तब न्यायालय उस पद पर कार्य करने से रोक देता है। तो न्यायालय को जब लगेगा कि भैया ये जो हमने अभी अभी नौकरी पे लगाया इंसान है, इस पे कानूनी हक नहीं है, यानी इसके डॉक्यूमेंट गलत हैं, ये फर्जी है, तो इस पर कौन सा जो अपना कानूनी प्रक्रिया करेगा, तो वो देता है आपके अधिकार परीक्षा, यानी स्पष्टीकरण मांगता है न्यायालय, और उसके बाद ही जो है आदेश जारी करता है। तो को को वारंटो है वो जारी करता है न्यायालय। आगे चलते हैं तीसवें क्वेश्चन पर। तो हॉर्नबिल जो है फेस्टिवल आयोजन किस राज्य में किया जाता है, और बहुत ही इजी था, ये है आपके नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल। ठीक है, इजी इसलिए क्योंकि बहुत सारे जो पेपर्स हैं प्रीवियस पेपर्स उसमें बनकर ये आया हुआ था। जिन्होंने भी तैयारी की होगी उनके लिए इजी था, जिन्होंने तैयारियां नहीं की होगी तो उनके लिए नहीं होगा। आगे चलते हैं, आयातक निर्यातक कोड आई ई सी को ऑनलाइन सरलीकृत व्यवस्था कब बनाया गया? तो ये हाल ही में बनाया था, दो हज़ार सत्रह की एक घटना है, तो अप्रैल दो हज़ार सत्रह में इसे सरलीकृत किया गया था आई ई सी यानी आयातक निर्यातक कोड को। धनपुरिया बोली निम्न में से किस जनपद में बोली जाती है? तो धनपुरिया जो है आपके बोली जाती है बागेश्वर के उत्तरी भाग में। ठीक है, तो धनपुरिया बोलते हैं, धनपुरिया, कनपुरिया, ठीक है, ये गढ़वाली भाषा के शब्द में है और चमोली वाले ज़्यादा यूज़ करते हैं। बत्तीसवें का बी सही आंसर हो जाएगा। बुद्ध की प्रतिमा की पीठ पर तिब्बती भाषा में लेख किस स्थल की प्रतिमा पर मिले हैं? तो ये मिले हैं मोर ध्वज में। आपने जागेश्वर भी नहीं करना है, सीधे सीधे यार यहाँ से देख लीजिए, बाड़ाहाट भी नहीं होगा। बाड़ाहाट कहाँ हुआ आपका? बाड़ाहाट उत्तरकाशी का नाम था, वहाँ तो नहीं था। ठीक है, जागेश्वर में भी नहीं है, जागेश्वर में तो मंदिरों का समूह है। और मोरध्वज जो है बहुत ही उपयुक्त था, तो आप अगर तुक्का भी मारते तो मोरध्वज पे जाते, अगर तुक्का ऊपर मारते तो बिना लॉजिक के ऊपर मारना से आपका आंसर गलत हो जाता।
चौंतीसवें पे चलते कि एक पंक्ति में सुरेश दाएं से पंद्रहवें एवं बाएं से सोलहवें तो कितने व्यक्ति शामिल किए जाते हैं। देखिए सुरेश बैठा है पंक्ति में दाएं से पंद्रहवां, दाएं से बैठा है पंद्रहवां और बाएं से बैठा है सोलहवां, तो यहाँ पर ये बैठा हुआ है, ठीक है, सोलहवें पर, तो इसको कर दीजिए प्लस, तो हो जाएगा आपका इकतीस। इकतीस में से एक माइनस कीजिए क्योंकि सुरेश तो दो बार आ गया ना, यहाँ से भी आ गया और यहाँ से भी आ गया, तो आ जाएगा तीस। अब हमें करना है कि कुल व्यक्ति हैं पचास, तो कितने और जोड़ें कि हो जाएंगे पचास, तो तीस में बीस और जोड़ो हो जाएंगे पचास। चौंतीस का बी जो है बहुत ही ईजी था ये क्वेश्चन। आगे चलते हैं कि दो हज़ार उन्नीस का फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार किसे दिया गया, और ये बहुत ही नया क्वेश्चन था दो हज़ार उन्नीस का, और इसे बहुत कम लोगों ने किया होगा, लेकिन इसका जो सही आंसर है सिस्टर सुनीता रावत गोयल है, ठीक है। याद नहीं आ रहा, शायद मैंने ये क्वेश्चंस देखा था या कराया था कभी, सिस्टर सुनीता रावत गोयल, ठीक है। आगे चलते हैं, मराठा साम्राज्य का प्रथम पेशवा कौन था? तो बालाजी विश्वनाथ जो है, यहीं से मराठाओं का उद्भव होता है, बालाजी विश्वनाथ, सीधे आपने विश्वनाथ की ओर जाना है, छत्तीसवें का ए। यदि बीते हुए कल से पहले का दिन शनिवार था, ये बीता हुआ कल है, उससे पहले का दिन था, ये सैटरडे था, तो मैं यहाँ पे हूँ, ठीक है। तो आगामी कल के आगामी कल के बाद सप्ताह का कौन सा दिन होगा? तो ये इस सप्ताह के इस दिन की बात कर रहा है, तो मैं यहाँ पे हूँ, तो सैटरडे, संडे और यहाँ पे मंडे पे मैं खड़ा हूँ, तो कल आ जाएगा आपका ट्यूसडे, तो अगले वाला जो वक्त आएगा वो आता है वेडनेसडे, तो बुधवार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा सैंतीस का डी। वह मेमोरी जिसमें डाटा को पराबैंगनी प्रकाश से मिटाया नष्ट किया जा सकता है, तो इसे कहते हैं ई पी रोम। ये एक थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन था, इसे आ, बहुत कम लोगों ने छोड़ भी दिया होगा, तो कोई बात नहीं, थर्टी एट को आपने छोड़ना ही था, गलत नहीं करना है। ई पी रोम इसका सही आंसर है। उनचालीस पे चलते हैं कि लवण रहित झील, और ये बहुत ही आंसर जो है बहुत ही सुंदर क्वेश्चन बन के आया था थर्टी नाइन। क्यों? क्योंकि डल झील हमेशा बोला गया है सबसे ऊंचाई पर स्थित मीठे पानी की झील कौन है, डल झील है, बन के आता है। और यहाँ का लवण लवण रहित झील, और लवण रहित वही होगा मीठा। सांभर आपको पता है खारे पानी की झील है, वॉन झील, सुम्पेरी झील, ये सारे खारे पानी की झील है। डल झील इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, कुमाऊं परिषद मोर्चा जो है राष्ट्रीय मोर्चा की स्थापना किसने की थी? तो वो की थी आपके पी सी जोशी ने, कुमाऊं परिषद राष्ट्रीय मोर्चा की। आ, किस नेटवर्क के माध्यम से व्यक्तियों को संदेश भेजने के माध्यम को कहते हैं? तो ये बहुत ही सरल था, ईमेल। आगे चलिए, ब्राउजिंग तो सबको पता है यार, ये चीज़ें आपको अगर नहीं आई तो फिर क्या फ़ायदा। बयालीसवें में चलें, वंदे मातरम का कुमाऊं में अनुवाद जय जय माई जन्मभूमि धन्य धन्य तुम किसने किया उन्नीस सौ छह में। तो पहले तो इसे याद रख लीजिएगा, जो आगे आने वाले एग्ज़ाम में उसमें भी देखने को मिल सकता है उन्नीस सौ छह में, ठीक है। और देखिए सीधे सीधे आपने देखना था बंकिम चंद्र चटर्जी नहीं होगा, एलिमिनेशन मेथड देखिए आप, बद्रीदत्त पांडे इन्होंने नहीं लिखा क्योंकि इन्होंने कविता पाठ तो ये करते नहीं थे, इन्होंने सिर्फ लिखी थी आपके आ, बुक्स वगैरह, ठीक है, गद्य में ज़्यादा इनका बिलीव था। गोविंद वल्लभ पंत भी नहीं है, ये राजनीति से इतने जुड़े हुए थे कि इनको टाइम ही नहीं था। तो बचे सिर्फ हरिराम त्रिपाठी, तो इसका आंसर आपने हरिराम त्रिपाठी सबसे सही है, बयालीसवें का डी। आगे चलते हैं, निम्न में कौन सा क्षेत्र जैव विविधता समृद्ध क्षेत्र है? तो जैव विविधता जो देखने को मिलती है आपको महासागर में देखने मिलती है, ठीक है। सभी चीज़ों की में ये बहुत ही पुराना क्वेश्चंस थे, शायद एस एस सी के उसमें पूछा गया था, वहाँ से उठा के इसे यहाँ लाया गया है। इनमें से किस संविधान संशोधन द्वारा शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ मौलिक अधिकार में जोड़ा गया? तो ये भी बहुत आसान है, छियासीवां ये संशोधन हुआ था जिसमें से शिक्षा का जो अधिकार था उसे मौलिक अधिकार में जोड़ा गया। इम्पोर्टेंट है बहुत ज़्यादा और फिर बनकर कभी परीक्षाओं में आ सकता है, तो रट लीजिए इसे। आगे चलते हैं पैंतालीसवें क्वेश्चन पर, कुमाऊं कमिश्नरी का मुख्यालय अल्मोड़ा से नैनीताल स्थानांतरित, तो मैंने ये आपको बताया है। अल्मोड़ा से जो आपका नैनीताल स्थानांतरित हुआ था कुमाऊं कमिश्नर का मुख्यालय, वो हुआ था आपके अठारह सौ पचपन होना था ऐसे। इसका अठारह सौ बयालीस भी नहीं है, सत्तावन भी नहीं है, अठारह सौ सत्तावन तो हुआ ही नहीं था, उन्नीस सौ ग्यारह में आ, नहीं होगा। ये पैंतालीस का डी होना चाहिए इसका। आप एक बार इस वाले जो क्वेश्चन है पैंतालीस को चेक कर लीजिएगा। छियालीसवें जो चलते हैं, श्रीनगर गढ़वाल में सामाशाही बागान बनाने का श्रेय, तो ये श्याम साग हो जाता है। और ये मैंने अपने एग्ज़ाम की जो जीके सीरीज़ है हमारी वेबसाइट पर वहाँ डाला भी था शायद, सामशाही बागान बनाने का श्रेय श्याम शाह, इनके नाम ही में मैंने कहा था आप लॉजिक ढूंढिए। उत्तराखंड सरकार ने दिसंबर दो हज़ार सोलह में निम्न में से किस क्षेत्र को ओ बी सी क्षेत्र घोषित नहीं किया गया? तो ये था एक करंट अफेयर्स का पर दो हज़ार सोलह का। और दूसरा ये है कि जो आ, हमारे आ, क्या कहते हैं यहीं उत्तराखंड के पहाड़ों में रहने वाले हैं तो उन्हें ज़्यादा पता होगा, क्योंकि चमोली का पेन खंडा, टिहरी का गंगाड़, ये सारे जो रमोड़ी पौड़ी का राट है, इन तीनों को ओ बी सी क्षेत्र घोषित किया गया है, ठीक है। लेकिन सिर्फ हरिद्वार का जो नारसन है उसके विषय में जो है इसे घोषित नहीं किया गया। वैसे सबसे ज़्यादा ओ बी सी यहाँ देखने को मिलते हैं हरिद्वार के अंदर।
ठीक है, आगे चलते हैं। निम्न में से किस टिहरी नरेश ने पृथक उत्तराखंड राज्य के लिए आंदोलन चलाया था? तो इसका तो सही आंसर है मानवेंद्र शाह। आगे चलिए पचासवें पर, उत्तराखंड क्षेत्र में निम्न में से किस व्यक्ति ने नमक सत्याग्रह दांडी यात्रा की थी? तो ज्योतिराम कांडपाल थे। ठीक है, अब कई लोग भवानी सिंह रावत कर रहे होंगे, तो भवानी सिंह रावत ने तो ट्रेन लूटी थी, ठीक है, लूटपाट मचाई थी इन्होंने। ज्योतिराम कांडपाल इसका सही आंसर है। कौन सा स्रोत गढ़वाल के क्षेत्र के विषय सूचनाएं देता है? तो कह रहा है कि वायु पुराण, महाभारत का वन पर्व इसमें तो देता ही है, स्कंद पुराण में भी जिक्र मिलता है केदारखंड में, तो इसका सीधे आंसर उपयुक्त सभी में जाइए हो जाएगा सही। निम्न में से कौन से उत्तराखंड राज्य की विधानसभा सीट अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है? तो ये अनुसूचित जनजाति के लिए आपका सिर्फ नानक मत्ता विधानसभा सीट यहाँ दे रखी है, तो इस पर जाएंगे और ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन था। बावनवें क्वेश्चन पर चलते हैं कि राष्ट्रीय प्रशासनिक अकादमी मसूरी, तो ये आपकी उन्नीस सौ उनसाठ में एक सितंबर उन्नीस सौ उनसाठ और कई बार रिपीटेड है, ये बताया भी गया है, तो बी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, अठारह सौ पचास में लंदन मिशनरी सोसाइटी की स्थापना अल्मोड़ा में किसने की थी? तो पादरी रेवरेंड था जो उन्होंने की थी, और आपके नैनीताल में भी हुई थी। ठीक है, मैंने कहा था बटलर, पादरी बटलर, ठीक है, और आपको कहा था इंग्लैंड के कैप्टन, इससे याद रखना है। तो पादरी रेवरेंड ने कहा की थी लंदन मिशनरी सोसाइटी अल्मोड़ा में, ठीक है, अठारह सौ पचास में। और फिर यहीं से जुड़ के आ जाते हैं आपके आ, यहीं से आगे देखिए, ये विक्टर मोहन जोशी हैं, उन सभी अल्मोड़ा में जो है उन्होंने भी पादरी धर्म के थे वो भी, तो पादरी रेवरेंड ने अठारह सौ पचास में इसकी स्थापना की थी। किसी एक विशेष रूप में एक्सरसाइज को ई एन थ्री सेवन, ये बहुत ही आसान क्वेश्चन था। बैंड को लिखा जाता है फाइव थ्री फोर एट, तो आपने देखा होगा ई जो है, ई को इन्होंने थ्री लिखा है, यहाँ भी ई को थ्री लिखा है, तो आपने बस यहाँ से साइंस में है, यहीं से ढूंढ के, इन दोनों में से ढूंढ के, इन नंबरों में से यहाँ ढूंढना है। ठीक है, अगर हम कोशिश करें तो साइंस, तो एस को देखिए सिक्स है, तो सिक्स सबके बना है। ठीक है, एस सी देखिए आप, सी है one two three four, one two three four one six one आ जाएगा, तो ए इसका सही आंसर हो जाएगा। पचानवे चले, गढ़वाली चित्रकला शैली का सर्वाधिक प्रभाव कहाँ की देखने को मिलता है? अब ये देखिए बहुत ही जो है कंफ्यूजिंग है। कंफ्यूजिंग क्यों है? क्योंकि गढ़वाली चित्रकला का जो सर्वाधिक प्रभाव देखने को मिलता है, तो इसे कंफ्यूजिंग इसलिए है, देखिए कांगड़ा चित्रकला शैली है और मुगल चित्रकला शैली और राजपूत चित्रकला शैली है, ये तीनों ही गढ़वाली चित्रकला शैली से संबंधित है और तीनों का प्रभाव ही गढ़वाली चित्रकला शैली में देखने को मिलता है। लेकिन अगर सर्वाधिक प्रभाव की बात करें तो वो आपके मुगल चित्रकला शैली से मैं कहूँगा। क्यों कहूँगा? क्योंकि ये आपके जब दारा शिकोह का जो बेटा था, ठीक है, वो श्रीनगर आया, तो वहीं से जो है उत्तराखंडी चित्रकला शैली का प्रभाव पड़ा और कांगड़ी चित्रकला शैली जो हिमाचल की थी उसका प्रभाव पहले से ही था, ठीक है। और राजपूत चित्रकला शैली का भी प्रभाव देखने को मिला, लेकिन मुगल शैली के बाद से काफ़ी जो है उत्तराखंड की अपनी शैली बनी, उत्तराखंड शैली, ठीक है। और मौलाराम ने इसे किया था। तो मेरा जो आंसर होगा इसमें सी होना चाहिए सही आंसर। और काफ़ी लोगों ने कांगड़ा चित्रकला शैली की है तो कांगड़ा का भी देखने को मिलता है। तो कंफ्यूजिंग सवाल है पचपनवा। अब देखता है आयोग इसका सही आंसर क्या देता है पचपनवा क्वेश्चन का, ठीक है। इसे छोड़ के चलिए, अगर नंबर मिलेगा तो सबको मिलेगा। पाँच चक्कू बीस, तो छप्पनवे पे चले। देखिए यहाँ कौन सा लॉजिक लग रहा है, सात आठ छप्पन, छः पंजे तीस, तो सात सत्ता उनपचास और पाँच तीन पंद्रह। तो यहाँ देखिए चार का तीन एक घटकर यहाँ गुणा हो रहा है, तो सात चौको अट्ठाईस, तो यहाँ सात सत्ता उनपचास हो रहा है और यहाँ छः चौको चौबीस हो रहा है, तो आठ तीन चौबीस हो जाना चाहिए इसका आंसर। छप्पनवा का ए सही आंसर हो जाएगा। सत्तानवे पे चलिए, अठारह सौ बारह में ईस्ट इंडिया कंपनी ने भूमि खरीदी थी, तो सीधे सीधे आप जाना है मसूरी पे, ठीक है। नैनीताल नहीं खरीदी, नैनीताल तो खोजा ही नहीं था उस टाइम। बागेश्वर भी बहुत बाद में आए, अठारह सौ पंद्रह के बाद ही बागेश्वर की तरफ रुख किया था। चमोली भी बहुत बाद में आए गढ़वाल क्षेत्र, तो बचा मसूरी, मसूरी इसका सही आंसर हो जाएगा। अट्ठावन पे चलिए, अठारह सौ इकहत्तर में अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन किसने किया था? तो अल्मोड़ा अखबार बुद्धि वल्लभ पंत ने। आगे चलिए, बेसबॉल की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो बेसबॉल में देखिए एक तो होगा पीछे कीपर, एक होता है पिचर, और तीन उसके फील्ड मिडफील्डर होते हैं, और चार यहाँ बाहर से होते हैं जो आउटर फील्डर होते हैं। तो चार तीन सात आठ और नौ, तो नौ प्लेयर हो जाएंगे इसमें सही। बेसबॉल में उनसाठ का सी सही आंसर हो जाएगा। डोकरियानी हिमनद है, ये बताया था मैंने आपको, और हमारे जो हिमनद वाले वीडियो थी उसमें बताया और हमारी वेबसाइट के अंदर पढ़ाया। तो भागीरथी नदी बेसिन यहाँ सीधे करना है। कोई कह रहा है कि अलकनंदा मंदाकिनी बेसिन, तो नहीं, मंदाकिनी नदी बेसिन इसका सही आंसर नहीं होगा, साठवें का डी सही आंसर होगा। और ये देखना यही आपको आयोग भी देगा, साठवें का डी सही आंसर है। उनसाठवें पे चलिए, इकसठवें पे चलिए, विश्व व्यापार संगठन का अस्तित्व कब आया? तो नाइनटीन नाइन्टी फाइव में डब्ल्यू टी ओ जो है वो आया था, W T O World Trade Organization nineteen ninety five. मेरे को इसलिए याद है क्योंकि ये बर्थ राइट भी है, ठीक है। तेईसवें वर्ग किलोमीटर से अधिक क्षेत्र में फैला राष्ट्रीय उद्यान, तो वो है आपका गंगोत्री, ठीक है। बासठवें का भी सही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए, बंगाल में पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो देखिए बहुत लोगों ने धर्मपाल किया होगा, लेकिन धर्मपाल नहीं है, धर्मपाल ने तो विश्वविद्यालय की स्थापना की थी, ठीक है, धर्मपाल नहीं है। पाल वंश का सबसे प्रभावी जो राजा था धर्मपाल होगा, लेकिन जो संस्थापक है वो है गोपाल, ठीक है, वही गोपाल जो आ, आपकी किसी मूवी में भी देखने को मिलता है, याद नहीं आ रहा अभी। नीचे देखिए चित्रों में त्रिभुजों की संख्या की, तो देखिए यहाँ बहुत लोगों ने कहा, किसी ने कहा इक्कीस, किसी ने कहा सोलह, और मैं बोलूँ तो मेरा जो आंसर है वो है एटीन। क्यों है? देखिए आप one two three elimination method पर जाइए, पहले तो बड़े वाले को देख के चलिए, ठीक है, बड़े वाले को देखेंगे तो वन टू थ्री फोर, ठीक है, चार, तो कुल त्रिभुज बने कितने, चार का मल्टीप्लाई टू करिए तो बने आठ, ठीक है, तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ आठ तो हो गए बड़े वाले, ठीक है, प्लस अब ये त्रिभुजों पे ध्यान दीजिए, ये जो नीचे वाला है तो वन टू थ्री, तो यहाँ प्लस तीन हो जाना है, वन टू थ्री प्लस तीन हो जाना है ये वाला। अब अंदर वाला बीच वाला देखिए वन टू थ्री तो प्लस तीन हो जाना है, तो आठ तीन ग्यारह, ग्यारह तीन आठ तीन ग्यारह, सॉरी तीन तीन छः तीन तीन नौ, आठ नौ सत्रह हो गया, और अठारहवां कौन सा है तो ये वाला अठारहवां हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि यहाँ देखिए ये चतुर्भुज बन रहा है, इधर यहाँ नहीं बन रहा है, इधर चतुर्भुज बन के आ रहा है। और दूसरा देखिए नहीं नहीं नहीं, अगर इस हिसाब से भी देखें तो ये वाला त्रिभुज भी तो बन के आएगा, अठारह तो हो गए, अठारह, ये कि उन्नीसवां है, ठीक है, क्योंकि इसको तो हमने देखा ही नहीं है, उन्नीसवां, और इधर भी चतुर्भुज बन के आ रहा होगा उन्नीसवां, और उन्नीस होना चाहिए इसका, उन्नीस होना चाहिए इसका आंसर, ठीक है। तो उपयुक्त में से कोई नहीं होना चाहिए, मुझे जहाँ तक लग रहा है। कहीं ना इक्कीस का है तो इक्कीस, यार ये चतुर्भुज है यहाँ पे, इसे देखिए आप, और यहाँ पर भी चतुर्भुज है, तो कैसे में करोगे तुम तीन तीन का उपयोग, ठीक है। तो उपयुक्त में से कोई नहीं होना चाहिए, या तो अठारह होना चाहिए, चौसठवें का बी या डी, देखना है आयोग क्या देता है। आगे देखिए पैंसठवें का संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव नियुक्त किया गया है, किसे आ, किया जाता है? तो महासचिव देखिए महासभा की सिफारिश जो है पर परिषद की सिफारिश पर, या सुरक्षा परिषद द्वारा, या महासभा द्वारा। देखिए जो सचिव होता है महासचिव, तो सुरक्षा परिषद जो है उसकी सिफारिशों पर ही महासभा निर्धारित करती है महासचिव को। आगे चलिए छियासठवें क्वेश्चन की ओर।
रेगर मृदा की प्रमुख उपज क्या है? रेगर मृदा जो है वो काली मिट्टी को कहते हैं और सीधे सीधे आपने कपास पे जाना है क्योंकि गन्ना ज्वार ये तो यूपी में भी पैदा हो जाता है, देहरादून में भी पैदा हो जाता है, और कपास जो है वो तो आपके कर्नाटक के वाले क्षेत्रों में जो साउथ इंडियन है वहाँ ज़्यादा देखने को मिलता है। ठीक है, रेगुर मिट्टी है जो है काली कपास से हो जाएगा। सड़सठ को देखिए, भारतीय जनसंख्या दो हज़ार ग्यारह के अनुसार निम्न में से किस जिले की जनसंख्या को दशकीय प्रतिशत वृद्धि दर सर्वाधिक देखने को मिलती है? तो देखिए बहुत लोगों ने इसका हरिद्वार किया होगा, लेकिन जो दशकीय प्रतिशत वृद्धि दर है वो हरिद्वार में देखने को नहीं मिली, यहाँ तो लिंगानुपात और देखने को मिल रहा है। देहरादून में भी वैसे दशकीय वृद्धि दर बढ़ रही है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो बढ़ी है उधम सिंह नगर में बढ़ी है, क्योंकि ये जो है लगा लीजिए देहरादून से भी बहुत बड़ा क्षेत्र बन के आ गया। काशीपुर यहाँ है, आपके पूरा एक आ, मैदानी इलाका हो गया उधम सिंह नगर वाला पट्टी, ठीक है, रुद्रपुर इधर है, इतने बड़े बड़े शहर नगर जो हैं यहाँ स्थित हैं। तो दशकीय प्रतिशत वृद्धि दर है उधम सिंह नगर में देखने को मिलेगी। ठीक है, बैटन ने नौवीं भूमि व्यवस्था कब शुरू की गई? तो बैटन आया था आपके अठारह सौ चालीस के दौरान। ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका सही आंसर अठारह सौ चालीस। लेकिन नौवीं भूमि व्यवस्था कह रहा हो तो इस पर कन्फ्यूजन हो सकता है बहुत लोगों का। ठीक है, अड़सठवें का पर भी मुझे लग रहा है सभी को नंबर मिल जानी चाहिए। उनसाठवें देखिए, बैजनाथ के राजवंश को कत्यूरी नाम किसने दिया गया था? देखिए कत्यूरी नाम किसने दिया था, इसमें दो नाम जो हैं मुझे मेरे जहन में आते हैं, एक तो राहुल सांकृत्यायन का और दूसरा एडवन एटकिंसन का। एटकिंसन ने तो बताया था कि देखिए कि आ, क्या कहते हैं उत्तर भारत में जो है कार्तिकपुर है, कि वहाँ बार बार आवाज़ें हो रही थी, इसलिए वहाँ से हटकर अभी दूसरे रूम में आना पड़ रहा है, तो पॉज करना पड़ रहा था हर बार। और उनसत्तरवें क्वेश्चन पर हम कह रहे थे कि बैजनाथ के राजवंश को कत्यूरी नाम किसने दिया? तो देखिए मेरे जहन में दो नाम आते हैं, एक एडवन एटकिंस और दूसरा राहुल सांकृत्यायन। ये क्यों? देखिए एडवन एटकिंस ने तो कहा था कि उत्तर में रहने वाली एक राजवंशी जो नाम है कार्तिकेयपुर वंश, उन्होंने उसका जिक्र किया था, लेकिन कत्यूरी नाम दिया नहीं था, कत्यूरी नाम नहीं दिया था। और कत्यूरी नाम मुझे लगता है राहुल सांकृत्यायन ने दिया था। ठीक है, कत्यूर घाटी का कि उन्होंने बहुत बार उल्लेख किया है अपने उसमें बुक में, तो कत्यूरी नाम तो जहाँ तक मुझे लगता है राहुल सांकृत्यायन का जाएगा। वैसे बहुतों ने एडवन एटकिंस करा है और एडवन एटकिंस भी सही हो सकता है, और बी डी जो है राहुल सांकृत्यायन है। जिन्होंने बुक पढ़ी होगी तो वो कंफ्यूज रहेंगे, बाकी जो उन्होंने बुक नहीं पढ़ी तो सीधे एटकिंस पर ये सही कर देंगे। और इसका आंसर भी मुझे आयोग की सही देखना पड़ेगा अभी सिक्सटी नाइन का। ठीक है, कुफनी नदी निम्न में से किसकी नदी है? तो कुफनी जो है यार कफनी ग्लेशियर पिंडर की शायद नदी ये मानी जाती है। सेवन सत्तर में का सी सही आंसर हो जाएगा।
इकहत्तर में देखिए सन अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में पौड़ी व कंडोलिया, गडोलिया लिखा है यहाँ। अच्छा, गडोलिया में चाय बागानों की स्थापना किसने की थी? तो चाय बागान देखिए कैप्टन हेडल्स्टन ने की थी। और ये मैंने आपको दस जो सुबह की सीरीज है उसके अंदर भी इसका आंसर दिया गया है। बहत्तर में चलिए बैरिस्टर मुकुंदी लाल बैरिस्टर मुकुंदी लाल की कौन सी पुस्तक निम्नलिखित नहीं है? तो देखिए गढ़वाली पेंटिंग इनकी है, सम नोट्स ऑन मोलाराम इनकी है, गढ़वाल स्कूल ऑफ पेंटिंग्स इनकी है। और बहुत बार पूछा जाता है तो बहुत लोगों को पता भी है कि मुकुंदी लाल की पुस्तकें कौन सी है, लेकिन सिर्फ एक नहीं है, गढ़वाल चित्रकला शैली एक सर्वेक्षण, ये इनकी पुस्तक नहीं है, ठीक है। बहत्तरवें के बाद अब तिहत्तरवें चलते हैं कि बैराइट्स खनिज उत्तराखंड के किस जनपद में पाया जाता है? तो बैराइट्स जो खनिज है आपके देहरादून में पाया जाता है। भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो बहुत ईजी सवाल था, चौबीस दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस ये मनाया जाता है, ठीक है। पिचहत्तर में चलिए भारतीय निर्वाचन आयोग के पास शक्तियां क्या है? तो निर्वाचन आयोग के पास शक्तियां क्या होती है? देखिए जब चुनाव होते हैं तो उसके बाद प्रशासनिक शक्तियां होती हैं, ठीक है, वो काम करता है। दूसरे एक तरफ से देखिए चुनाव व्यवस्थाओं के दौरान उसके बाद प्रशासनिक व्यवस्थाएं भी होती हैं, अर्ध न्यायिक व्यवस्था और न्याय करने का काम भी करता है। जब दूसरे पार्टी को लगता है कि भैया इन्होंने वोट डलवाए, फर्जी वोट डलवाए, तो वहाँ न्यायिक व्यवस्था भी देखने का काम भी भारतीय निर्वाचन आयोग करता है और परामर्श भी देता है, परामर्शदाता भी है। तो उपयुक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा पिचहत्तर का डी। आगे चलते हैं, निम्न में से प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या होगा? तो देखिए यहाँ इससे लॉजिक लगे, तीन दूनी छः पंजे तीस, तो यहाँ गुणा मल्टीप्लाई हो रहा है सबका। सो यहाँ हम देखेंगे पाँच सौ चार, तो सात नौ में तिरसठ से भाग दीजिए पाँच सौ चार का, तो आपका आंसर बन के आ जाएगा। तिरसठ से अगर भाग देंगे पाँच सौ चार तो कितना हो जाएगा यहाँ सात नौ में तिरसठ, सात सत्तावन पचास, एक पचास, सात दूनी चौदह, नौ आठ बहत्तर, तो आठ इसका सही आंसर हो जाएगा छिहत्तरवें का डी। आगे चलिए कि भारत में श्रमिकों को रोजगार का मुख्य क्षेत्र क्या है? तो श्रमिक किसान जो है सब प्राथमिक में आते हैं, ठीक है, और उसके बाद सेवा क्षेत्र आता है द्वितीयक में, ठीक है। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल मार्ग की निर्माण योजना किसने बनाई थी? तो इसकी जो निर्माण योजना थी वो है जी एम क्ले ने। अठहत्तर जो है इसका सही, अठहत्तरवें का ए जो है सही आंसर हो जाएगा। और ये घटना थी उन्नीस सौ यह प्रथम विश्व युद्ध के पहले पहले एक घटना थी। और इसमें जी इसलिए याद आ रहा है कि दरबान सिंह नेगी जो हैं उन्होंने जाकर आपके सम्राट पंचम से कहा था कि ऋषिकेश कर्णप्रयाग जो रेल में रेल मार्ग है उसके सपना जो बताया था किसे, पंचम को, सम्राट पंचम को, इसीलिए ये जो है घटना बहुत इम्पोर्टेंट हो जाती है। तो जी एम क्ले है अठहत्तरवां का ए इसकी एक सही आंसर है।
उन सौ उनासी पे चलते हैं। उनासीवां क्वेश्चन है कि कौन सा है पर्वतारोही नहीं है, इनमें से कौन सा? तो सीधे पहला ही क्वेश्चन देखिए, त्रिलोक सिंह बसेड़ा। अब बसेड़ा जी फुटबॉलर हैं, तो सीधे आपने नीचे देखना ही नहीं है, ए पर आंसर कर देना है। आगे चलते हैं, पंवार शासक में उल्लेखित गढ़वाल गढ़ राज्य वंश काव्य के अनुसार निम्न में से कौन सा पद मंत्रिमंडल में शामिल नहीं था? देखिए अब इसमें दीवान है, बख्शी भी आता है, मुख्तार भी आता है, लेकिन सदर का उपयोग कहीं देखने को मिला ही नहीं। तो अस्सीवें का जो सी है वो नहीं आ, सही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए देखिए कि ग्राम शक्तियाँ भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो ये ग्राम पंचायत की शक्तियाँ कह रहा है, ठीक है, शक्तियाँ। तो आ जाते हैं आपके अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ग घ, तो वो आ जाएगा बी, इसका सही आंसर हो जाएगा जी और एच में, ठीक है। के और एल भी बहुत लोगों ने किया होगा, लेकिन के एल इसका सही आंसर नहीं है, यहाँ शक्तियों की बात हो रही है। नीचे दिए गए श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आ जाएगा? तो दो चकू आठ, आठ छः चौदह, तो छः छः जोड़ा यहाँ, दो छः दो आठ, आठ छः चौदह, चौदह में यहाँ जुड़ा आपके बारह जुड़ गया, बारह, और यहाँ भी शायद आपके बारह जुड़ गया, तो यहाँ तो छः छः जोड़ा है और यहाँ बारह जोड़ा है, और आठ आठ सोलह, यहाँ जोड़ा है आपका अठारह। तो ये देखिए ये छः दूनी बारह और छः तीन अठारह, तो एक और बार फिर अठारह जोड़ते हैं, आठ छः चौदह, तो ये चौहत्तर इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, निम्न में से कौन सा एक वाद्य यंत्र नहीं है? तो दमामा है, तुग्याल, सीधे तुग्याल को देखा तो तुग्याल पर टिक कर रही है, तुग्याल तो आभूषण हुआ। चौरासवें पे चलते हैं कि मोहन की रोहन की माता है, अजीत पिता है, अजीत रोहन की भाई है, निम्न में से कौन सा अजीत रोहन का एवं दीप का भाई है? तो देखिए सिर्फ मैंने ये चीज़ पढ़ी और यहाँ ऑप्शन में देखिए क्या है, अजीत मालती की पुत्री है। कहाँ से हुआ? अजीत रोहन और दीप का भाई है, तो मालती की पुत्री कहाँ से हुआ? जो लड़का पहले ही पुल्लिंग है वो स्त्रीलिंग कहाँ से हो जाएगा एकदम से? तो डी इसका रॉन्ग आंसर है, मतलब सही आंसर है चौबीसवें का, चौरासीवें का डी। बेलाडीला खान प्रसिद्ध है, बेलाडीला जो है लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। पचासवें का ए सही आंसर है। चंपावत तहसील को पिथौरागढ़ जनपद में सम्मिलित किया गया था, तो कब किया गया था पिथौरागढ़ सम्मिलित में? नाइनटीन सेवेंटी टू में, अठारह मई उन्नीस सौ बहत्तर को। तो छियासवें का सी जो है सही आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड राज्य में सर्वाधिक वृक्ष प्रजाति चीड़, इसे तो आंख बंद करके लिए आपने सत्तासीवें के ए पर टिक मारा होगा। रम देखिए सयाना एवं खुमरी, इस पर भी आंख बंद करके आपने सीधे जौनसारी, सयाना सुनकर जौनसारी पे टिक मारा होगा। अठासीवें का बी सही आंसर हो जाएगा। कुमाऊं और गढ़वाल के दो पृथक जिले कब बने? पृथक जिले बने अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में, श्रीनगर से पौड़ी स्थानांतरित हुई थी, तो वह आ जाएगा ए जो है सही आंसर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ आपने आंख बंद करके मारे होंगे, ये कई बार मैंने आपको बताया भी अपने सुबह की सीरीज में। दक्षिण राष्ट्रों में कौन सा जो है ओपेक का सदस्य नहीं है? ओपेक का सदस्य कौन नहीं है? तो ओपेक का सदस्य आपका अच्छा कौन है? तो वेनेजुएला ओपेक का सदस्य है। यहाँ सबसे ज़्यादा तेल के भंडार देखने को मिलते हैं, पेट्रोलियम भंडार, ठीक है। नीचे चलिए इक्यानवे पे नाइन्टी वन, पहला वेब ब्राउजर, तो पहला वेब ब्राउजर सबको पता है W W W world wide web, तो पहला वेब ब्राउजर, तो बी पर टिक मारिए, नीचे बढ़िए। बयानवे का मुद्रास्फीति धन वितरण को बनाती है, क्या बनाती है मुद्रास्फीति धन वितरण को? समान अप्रभावित, अप्रभावित तो होगा ही नहीं, समान कहाँ से हो जाएगा? मुद्रास्फीति की दर स्थिर भी नहीं होगी, तो असमान इसका जो है वो सही होता है। वैसे देखिए समान, अप्रभावित और स्थिर, इनका तीनों का मतलब तो सेक ही है, सीधे आपने असमान पे जाना था अगर लॉजिकली भी आप देखते। तिरानवे पे चलिए, एक व्यक्ति चार किलोमीटर ठीक उत्तर में जाता है, ठीक है, चार किलोमीटर ये उत्तर में गया, फिर छः किलोमीटर पूर्व में गया, फिर चार किलोमीटर उत्तर में गया, वो अपने प्रस्थान स्थल से कितना दूर है? तुम मुझे बोलिए तो मैं इसका सही आंसर दूंगा। देखिए चार छः और चार, तो चार छः चार दस चार चौदह, मुझे लग रहा है डी इसका सही आंसर होना चाहिए। लेकिन कईयों ने क्या कर दिया, इसे जोड़ दिया। अब कह रहे हैं कि इसे भी बनाइए और इसे एक वर्ग बनाइए, तो हम वर्ग क्यों बनाए भाई इसे? उसने कहा कि कितने दूर है यहाँ से, दूर तो वो चौदह किलोमीटर है, मैं ये थोड़ी ना कितनी न्यूनतम दूरी थोड़ा ना पूछ रहा हूँ। चौरानबे का पर जाइए, कोंकण रेलवे निम्न में से किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो कोंकण रेलवे जाती है कि महाराष्ट्र, कर्नाटक और केरल, इन तीनों राज्यों से कोंकण रेलवे गुजरती है, ठीक है। महाराष्ट्र ये ट्रेन चलती है आपकी कोंकण एक्सप्रेस। पचानवे पे चलिए, प्रयाग प्रशस्ति किस भाषा में? प्रयाग प्रशस्ति का जिक्र है तो आपकी तमिल नहीं है, पाली में लिखा था, संस्कृत इसका सही आंसर है, हिंदी नहीं है, तो प्रयाग प्रशस्ति आपकी संस्कृत हो जाएगा। निम्न में से श्रृंगकंठ दर्रा किन दो, तो श्रृंगकंठ दर्रा आपको सबको पता है, उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश। दर्रा की सीरीज डाली है तो वहाँ देख सकते हैं शायद हमारी वेबसाइट के अंदर। बीसवें में चलिए, बीस मिनट में घंटे की सुई कितने अंश चलती है? ये आपका घड़ी है, ठीक है, ये बारह और ये छः, ये तीन और दो, बीस मिनट कह रहा है, तो आपका यहाँ जो एक दो तीन चार, ठीक है, तो यहाँ तक बीस मिनट हो गया। अब घड़ी की सुई जो है वो आपकी चलती है तीन सौ साठ डिग्री, और जब सुई जो है तीन सौ साठ डिग्री चलती है तब एक मिनट घूमती है, और दस डिग्री जो है बीस मिनट में जो है घंटे की सुई आपकी घूम जाएगी। यानी कि टिपिकल क्वेश्चन है, हल करके ही पता चलेगा कि बीस मिनट में घंटे की सुई कितने अंश घूमती है। घंटे की सुई घूमती है तो घंटे की सुई तो बहुत ही कम घूमेगी ना। कई लोग पाँच डिग्री कर देंगे तो पाँच डिग्री भी नहीं होगा, क्योंकि जो पहला जो कोण होता है वो बनता है आपका तीस, फिर बनता है साठ, फिर नब्बे, ठीक है। तो पहला जो है फर्स्ट पे जब जाएगी तो तीन के बैक एक दो तीन चार पाँच, तो दस डिग्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नीचे देखिए, वैसे दस क्यों होना चाहिए, छोटी छोटी जो रेडियल जो चीज़ें होती हैं घड़ी के अंदर भी तो सेकंड वाली रेडियल्स होती हैं, उसी से तो पता चलेगा कि कौन कितने घंटे में घूम रहा है। दस इसका सही आंसर। उन्नीस सौ बासठ में नरेंद्र विद्यालय टिहरी की स्थापना किसने की थी? कमलेंद्र मंत्री शाह ने। नीचे चलिए निन्यानवे का, उत्तरांचल सरकार ने बेरोजगार शिक्षित युवाओं में उद्यमिता विकास के लिए वीर चंद्र गढ़वाली पर्यटन योजना, तो ये बहुत बार है, दो हज़ार दो में की थी, ठीक है। बीसवें पे सौवां क्वेश्चन जो है अंतिमवा क्वेश्चन कि निम्न में बद्रीदत्त पांडे किस क्षेत्र में लोकसभा सदस्य चुने गए थे? तो लोकसभा चुनाव मैंने पहले ही कहा था, सीधे अल्मोड़ा जाना था ना, आपको आओ देखना ना ताओ। उन्नीस सौ पचपन देखिए आप, तीन जगह हैं। और अल्मोड़ा क्यों? क्योंकि कर्म भूमि रही थी बद्रीदत्त पांडे ने पूरी अपनी ज़िंदगी कर्म यहाँ से बिताई थी। जन्म हरिद्वार में हुआ था, कर्म इनकी भूमि थी अल्मोड़ा। दूसरे थे आपके गोविंद बल्लभ पंत का जिक्र किया था, इनकी भी थी कर्म भूमि काशीपुर, कहा था ना उधम सिंह नगर का जो काशीपुर है, ठीक है। तो ये रहे आपके सौ क्वेश्चन। और मुझे तो लगता है देखिए हिंदी के तो हमने कई क्वेश्चंस कर दिए थे, फिफ्टीन प्लस तो हिंदी के कर दिए थे, आ, जो है थर्टी तक तो हैं आपके, ट्वेंटी एट टू थर्टी तक मैं कहूँगा कि आपके आ, उत्तराखंड बन के रह गए थे चालीस में से, और थर्टी प्लस नहीं थर्टी फोर थर्टी फाइव तक मैं कहूँगा, क्योंकि पाँच छः क्वेश्चन ऐसे थे जो टिपिकल थे, ठीक है। फिर भी थर्टी मैं मान के चल रहा हूँ, पंद्रह और थर्टीन, तो ये जाएगा आपके तीन एक चार पैंतालीस, और चालीस जो थे आपके सामान्य ज्ञान से रिलेटेड थे, ठीक है। और आपके जो आ, बन के आए थे क्या रीजनिंग से संबंधित, तो चालीस में से जो टिपिकल सवाल थे थर्टी प्लस ही मैं मत कहूँगा इसे भी। तो देखिए पंद्रह पैंतालीस और चार तीन सात, मुझे लगता है कि अगर कईयों ने किया होगा पच्चीस भी किया होगा तो यहाँ जो है सेवेंटी तो बन ही रहा है। चालीस में तो पच्चीस तो किया ही होगा, फिर भी मैं कहूँगा सिक्सटी एट प्लस जो है इस एग्ज़ाम का सबसे सही स्कोर है। तो अगर हमने सिक्सटी एट प्लस किया है तो आप सब लोग बधाई के पात्र हैं, क्योंकि आपका सिलेक्शन हो जाएगा इस एग्ज़ाम में। दूसरा जो सेकंड इनिंग सेकंड इनिंग जो चली थी इस पूरे मतलब सेकंड जो पेपर हुआ था उसको भी हम देखेंगे कि उसमें क्या नई चीज़ बन के आई थी और कैसा वो पेपर रहने वाला है, तो वो भी उसके वीडियो जल्दी आपको डाल दी जाएगी। अभी के लिए इतना ही, देखते रहें we Garhwali. धन्यवाद।